हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मस्ट वॉच जजमेंट पर बात करने वाला हूं। देखिए, मेंटेनेंस के केसेस पर बहुत सारे वीडियोज आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे और अगर आप उन्हें एक्सप्लोर करोगे तो उनमें आपको यही पता चलेगा कि अधिकतर केसेज में मेंटेनेंस आपको देना ही पड़ता है, या फिर उन केसेज में मेंटेनेंस नहीं लगता जहां आपके पास कोई एडल्ट्री के कंक्रीट प्रूफ होते हैं या आपकी पत्नी नौकरी में होती है और उसकी अर्निंग आपके इक्वल होती है। अदरवाइज इसके अलावा जितने भी मामले हैं सब में आपको मेंटेनेंस देना ही पड़ता है। पर आज ये मैं आपको अलग तरीके का जजमेंट बताने वाला हूं। यहां पर एक ऐसे आधार पर फैमिली कोर्ट ने पत्नी की मेंटेनेंस याचिका खारिज कर दी जो कि लगभग आप सभी के मामलों में होता है, यानी कि मैक्सिमम जो वर्ग है ऐसे लोगों का जिनके ऊपर मेंटेनेंस केसेज हुए हैं उन सभी के केस में फैक्टर होता है और इसी फैक्टर के आधार पर पत्नी की मेंटेनेंस पिटीशन खारिज कर दी गई। तो आप ध्यान से अगर इस वीडियो को देखेंगे, समझेंगे तो आपको इससे बहुत फायदा मिल सकता है, क्योंकि ऐसे जजमेंट बहुत ही कम है जहां नॉन वर्किंग लेडी का मेंटेनेंस खत्म कर दिया गया हो। तो यह ऐसा ही एक जजमेंट है। देखिए, ये मामला मध्य प्रदेश का है और जबलपुर का है। जबलपुर फैमिली कोर्ट ने यह डिसीजन दिया है। पति का यह कहना था कि 15 दिसंबर 2020 को जो पत्नी थी वो घर को छोड़ करके चली गई थी और इसके बाद जो यूजुअल होता है, पति क्या करता है, अपनी तरफ से एक नोटिस पत्नी को सेंड करता है और जैसे ही नोटिस जाता है तो वापसी में केस आ जाते हैं। यही यहाँ पर भी हुआ। पति का कहना था कि इतनी तारीख को जब वो चली गई उसके बाद उसने नोटिस भेजा और नोटिस के बाद पत्नी ने मेंटेनेंस की पिटीशन जो है वो दायर करी है। अब दोस्तों, ऐसे केसेज में जो 125 crpc का केस होता है, डाइवोर्स का केस होता है, सेक्शन 9 का केस होता है, डीवी का केस होता है, ऐसे सभी केसों में कोर्ट का यह प्रयास होता है कि स्टार्टिंग में दोनों पार्टीज का मीडिएशन करवाया जाए, मीडिएशन में दोनों का मामला सेटल करा दिया जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो बहुत ही अच्छा है। इसीलिए यहाँ पर अधिकतर क्या होता है कि फैमिली कोर्ट में प्रोसीडिंग स्टार्ट होने से पहले मीडिएशंस होते हैं, कोशिश की जाती है, या कई बार ऐसा होता है कोर्ट में डायरेक्टली जज साहब के द्वारा भी पति या पत्नी से पूछा जाता है कि भाई आप आगे क्या चाहते हैं, साथ में रहना चाहते हैं, नहीं रहना चाहते, कैसी स्थिति है। तो यहाँ पर भी कोर्ट प्रोसीडिंग में ऐसा ही हुआ। जो जज साहब थे उन्होंने पत्नी से पूछा कि भाई वो क्या चाहती है और कोर्ट प्रोसीडिंग के दौरान उसने अपने पति के साथ सुलह समझौता करने से मना कर दिया, यानी उसके साथ रहने से बिल्कुल मना कर दिया, अनिच्छा व्यक्त करी। अब जज साहब ने बहुत सारे फैक्टर्स को इसमें देखा और जो ये पत्नी ने यहाँ पे अपनी अनिच्छा व्यक्त करी कि उसे अपने पति के साथ रहना ही नहीं है, इसी आधार पर कोर्ट ने बहुत ही बढ़िया निर्णय दिया, मस्ट वॉच निर्णय, आप लैंडमार्क जजमेंट इसको कह सकते हैं। दोस्तों, यहां पर फैमिली कोर्ट ने यह कहा, जो पत्नी विकल्प उपलब्ध होने पर भी अपने पति के साथ रहने का विकल्प नहीं चुनती है वो किसी भी प्रकार के मेंटेनेंस की अधिकारिणी नहीं है। अब आप देखिए, आपके बहुत सारे मामले होते हैं, अधिकतर मामलों में यही होता है, आप पत्नी को कह रहे होते हैं वापस नहीं आ रही होती कि भाई इसे किसी तरह से तो निपटा लो, वो निपटाती नहीं। इवन कई बार तो ऐसे ऐसे स्टेटमेंट ओपन कोर्ट में आ जाते हैं कि मैं ना तो साथ रहूंगी और ना मैं तलाक दूंगी, मैं तो बस मेंटेनेंस लूंगी। इस प्रकार के भी आपने बहुत सारे मामले देखे होंगे, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल उल्टा हो गया। पत्नी ने यह बोला कि मुझे साथ में नहीं रहना है, मैं इसके साथ नहीं रहूंगी। जब कोर्ट ने बोला होगा कि भाई ठीक है साथ में ले जाओ, तो ऐसे में जज साहब ने इसी आधार पर निर्णय ले लिया कि भैया अगर आप साथ में नहीं रहोगी पत्नी की तरह तो फिर आप मेंटेनेंस की भी अधिकारिणी नहीं हो, और उसकी जो मेंटेनेंस की पिटीशन थी उसको खारिज कर दिया गया। दोस्तों ऐसे बहुत ही कम जजमेंट अवेलेबल हैं। अभी 8-10 दिन पहले भी मैंने एक ऐसा वीडियो बनाया था जहां पे हाउस वाइफ का मेंटेनेंस कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया था कुछ कारणों पे। आप वो भी देखिए, ये भी देखिए, क्योंकि अधिकतर मामलों में ये होता है कि वाइफ वर्किंग नहीं होती है, नॉन वर्किंग होती है, हालांकि क्वालिफिकेशन उसकी अच्छी हो सकती है, लेकिन उन मामलों में भी आपको मेंटेनेंस देना पड़ जाता है। तो इस प्रकार के जजमेंट का अगर आप रेफरेंस लेंगे तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। अब देखिए ये जबलपुर का फैमिली कोर्ट का मामला है। अब लोअर कोर्ट के जो जजमेंट्स होते हैं उनको पब्लिक करने की अनुमति क्लाइंट नहीं देता। अब हाई कोर्ट के जो जजमेंट होते हैं, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के होते हैं, वो तो कोर्ट खुद ही अपनी साइट पर अपलोड कर देता है, तो वहां से कोई भी डाउनलोड कर सकता है। बट फैमिली कोर्ट में थोड़ा सा क्लाइंट का कंसर्न रहता है। लेकिन मेन बात है सीखने की कि आपको ये पता चला कि भाई कोर्ट इस तरह से भी कर सकती है, तो ये भी एक फैक्टर हो सकता है। और जो इस पूरे मामले का Article है, जहां से मैंने इस पूरे मामले को पढ़ा समझा, उसका लिंक मैं आप लोगों से वीडियो के डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। आपको वीडियो में बताई गई जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे और लोगों पे भी शेयर कीजिए, ताकि और भी लोगों को ये अवेयरनेस आए कि हाँ भाई ऐसा भी होता है और उनको फायदा मिले। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.